नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhavan. आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, अब हम लोग बात करने वाले हैं आज 23 मई के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 मास चल रहा है ज्येष्ठ का, तिथि शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा की तिथि है, शनिवार का दिन है, नक्षत्र है रोहिणी, योग है अतिगंड और करण है किंस्तुघ्न। और व्रत पर्व और त्यौहार की अगर बात करते हैं तो रोहिणी व्रत का पर्व आज मनाया जा रहा है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए नियोजित रूप से काम करने से व्यावसायिक योजनाएं सफल रहने वाली हैं। रोगी को वस्त्र का दान करना चाहिए, महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए और बड़े बुजुर्गों की बातों को दिल से आपको नहीं लगाना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्य के साथ आज मनोरंजन के अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। परिवार के साथ खुशनुमा समय बीतेगा। वाणी पर संयम रखें, भगवान गणेश की पूजा आराधना करें और कोई नया अनुबंध, नया कॉन्ट्रैक्ट करने से आपको बचना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए स्वास्थ्य का ध्यान दें। नेत्र विकार की संभावना आपके लिए बढ़ती है, बनती दिखाई देती है। माता पिता का आशीर्वाद देना चाहिए और वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करिए। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए घर के उपयोग की वस्तुओं में आप खर्च करें, ऐसी स्थिति आपके लिए दिखाई देती है। कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह खरीदें परिवार के ज़रूरत के लिए, ये योग आपके लिए बनता दिखाई देता है। हनुमान जी की पूजा आराधना करना, लाल पुष्प से भगवान हनुमान की आराधना करना, हनुमान चालीसा का पाठ करना आपके लिए बहुत ही उत्तम रहेगा। सोते हुए व्यक्ति को आपको जगाना नहीं चाहिए, उसकी नींद में आप विघ्न मत डालिए। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए लंबी दूरी की यात्राएं इस दौरान आपके लिए नुकसानदायक सिद्ध हो सकती हैं। ऐसी यात्रा से बचना चाहिए। अपने शहर में अपने परिवार के साथ रहें, भगवान विष्णु की पूजा आराधना करें, आपके लिए विशेष फलदायी होगा और मिथ्या भाषण करने से आपको बचना चाहिए। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए दाम्पत्य जीवन में मधुरता का अनुभव कर पाएंगे। वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए, सोच समझ करके नपातुला संवाद रखें। जरूरतमंद व्यक्ति को मीठा और नमकीन भोजन कराएं। शनि भार्या स्त्रोत का पाठ करें और भोजन के बाद आप स्नान बिल्कुल न करें। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए सुखद यात्रा और सुरुचिपूर्ण भोजन के अवसर आपको प्राप्त होंगे। क्रोध करने से बचना चा, बचना चाहिए। साथ ही साथ काम में लापरवाही भी आप ना दिखाएं। भगवान श्री कृष्ण की पूजा आराधना करना, ओम क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आज आपको लाभ दिला सकता है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े हुए व्यापारियों को अच्छा लाभ मिलेगा। देवी दुर्गा की पूजा आराधना आपके लिए कल्याणकारी होगी, तो दुर्गा चालीसा का पाठ करें और बिना स्नान किए हुए तिलक धारण करने से आपको बचना चाहिए।
धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए कोई प्रिय वस्तु जो खो गई थी आज उसके वापस मिलने के योग आपके लिए दिखाई देते हैं। भगवान विष्णु की पूजा आराधना करना, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 108 बार जाप करना और साथ ही साथ एक साबुत हल्दी की गांठ आज अपने पास पूरे दिन रखना आपके लिए बहुत ही कल्याणकारी होगा। मध्य रात्रि में स्नान करने से आपको बचना चाहिए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए पुराने व्यक्ति, पुराने मित्र के साथ आज आप सुखद पलों का आनंद ले पाएंगे। पुराने दिनों की यादों में आप खो पाएंगे। पक्षियों को सतंजा, सात प्रकार के अनाज मिक्स करके मिला करके चारा देना चाहिए। दक्षिण दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से आपको बचना होगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार के साथ मनोरंजन पर आज आप कुछ खर्च करें, ऐसी स्थिति दिखती है। भगवान श्री सीताराम जी की पूजा आराधना करना, राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। नीले रंग के वस्त्रों के प्रयोग से आप बचिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए जीवन साथी के साथ संबंध प्रगाढ़ होगा। व्यस्तता के बाद भी आप परिवार के लिए समय निकाल पाएंगे। स्नान के जल में फिटकरी मिला करके स्नान करना चाहिए और लक्ष्मी जी की पूजा आराधना करना, श्री सूक्त का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। पश्चिम दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से आप बचें। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की और मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपके घर में, अपने घर में कैंसर जैसे रोगों की भी वास्तु दोष मौजूद होते हैं। बस बात इतनी सी है कि हम और आप इसे पहचान नहीं पाते, समझ नहीं पाते। अगर कोई व्यक्ति परेशान है, कैंसर जैसी समस्या से जूझ रहा है और वो डॉक्टर के पास दौड़ रहा है और उसका कोई समाधान नहीं निकल रहा है, तो बहुत हद तक जो मेरा अपना मानना है, इतने सारे अनुभव जो मैंने लोगों के यहाँ वास्तु विजिट्स करके लिए हैं, मेरा अपना पर्सनल अनुभव ये है कि पंद्रह घर में मैंने देखा नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट होना, एग्जैक्ट नॉर्थ ईस्ट में, और मैंने उनसे पूछा कि आपके घर में किसी व्यक्ति की डेथ कैंसर जैसे रोग से हुई है या रक्त संबंधी ब्लड से रिलेटेड किसी बीमारी से हुई है, तो जवाब हाँ में ही मिला। तो फिफ्टीन आउट ऑफ फिफ्टीन मैं कह सकता हूँ हंड्रेड परसेंट इसका जो असर होता है वो वही होता है। तो आइए आज जानते हैं कि कैंसर जैसे गंभीर रोगों का उनको जन्म देने का कारण वास्तु में हमारे शास्त्रों में क्या बताया गया है। वर्तमान में बन रहे घरों की बनावट पुराने जमाने की तरह आयताकार ना होकर के अनियमित आकार की हो रही है, जिससे घर का कोई कोना या तो दबा होता है या कोई कोना बाहर निकला हुआ होता है। घर का कोई भाग ऊंचा तो कोई भाग नीचा रह जाता है। ऐसे अनियमित बनावट के कारण घर में सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा के बीच असंतुलन पैदा हो जाता है। इसी कारण घर में रहने वाले लोगों की सेहत पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। ऐसे रोगों में कैंसर भी एक महत्वपूर्ण रोग है जो आपके जीवन को काफी हद तक प्रभावित कर सकता है। जिन लोगों को कैंसर होता है उनके घर में कम से कम दो वास्तु दोष जरूर होते हैं। इनमें एक वास्तु दोष दोष जो है वो ईशान कोण में जरूर होता है, यानी नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में जरूर मिलेगा, और दूसरा जो है वो साउथ वेस्ट कॉर्नर में आपको दक्षिण पश्चिम कोने में या आग्नेय कोण में, नैऋत्य कोण में या आग्नेय कोण में, साउथ ईस्ट में ज़रूर मिल जाएगा। नॉर्थ ईस्ट में घर का ईशान कोण गोल होना, कटा हुआ होना, दबा हुआ होना या ज़रूरत से ज़्यादा ईशान कोण का बढ़ा हुआ होना होता है, या घर के अन्य दिशाओं की तुलना में ईशान कोण का ऊंचा होना शामिल होता है, या फिर वहाँ पे आपने गलती से टॉयलेट बना दिया, स्टोर वगैरह बना करके उस जगह को दूषित कर दिया। ईशान कोण जो होता है उसका नाम ही ईशान है। ईश का वह सिर माना जाता है, भगवान बृहस्पति की जगह है और भगवान भोलेनाथ का वह मस्तिष्क है, उनका सिर है। तो उस जगह को बहुत ही साफ सुथरा और पवित्र रखना हमारा आपका धर्म बनता है। शरीर के किस भाग में कैंसर होगा ये भी निर्भर करता है दूसरे घर के वास्तु दोषों से, जो कि घर के दक्षिण पश्चिम दिशा में हो या फिर आग्नेय कोण में हो या वायव्य कोण में, नैऋत्य कोण में कहीं पर अगर होता है तो वो डिपेंड करेगा कि शरीर के किस भाग में आपको कौन सा रोग हो सकता है। अगर पूर्व के आग्नेय कोण में, ईस्ट डायरेक्शन के आग्नेय कोण में भूमिगत पानी का स्रोत जैसे टंकी, बोरिंग, कुआं इत्यादि हो या फिर वो नीचा होना शामिल होता है, तो ऐसे में महिलाओं को गर्भाशय का कैंसर हो सकता है। और घर के दक्षिण में, साउथ में या दक्षिण नैऋत्य में, साउथ का जो साउथ वेस्ट कॉर्नर है उसमें अगर भूमिगत पानी का स्रोत वगैरह होता है, इसके अलावा दक्षिण या दक्षिणी नैऋत्य का भाग किसी भी प्रकार से नीचा हो या बढ़ा हुआ हो, तो ऐसे में फिर महिलाओं को बहुत ज़्यादा कष्ट मिल सकता है, उनको आ, कहीं गंभीर सर्जरी वगैरह की स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। किसी भी भवन में आवश्यकता से अधिक ऊंचा और बढ़ा हुआ ईशान कोण होना और पश्चिम दिशा का किसी भी प्रकार का अधिक नीचा होना बहुत खतरनाक होता है। पश्चिम नैऋत्य में भूमि अंडरग्राउंड जो है भूमिगत पानी का स्रोत होना या किसी भी प्रकार से नीचा होना, बढ़ा हुआ होना जो है वो कैंसर का कारण माना जाता है। नैऋत्य कोण में, साउथ वेस्ट कॉर्नर में भूमिगत अंडरग्राउंड पानी का स्रोत हो, नैऋत्य कोण बहुत नीचा हो या बहुत बढ़ा हुआ हो, साथ ही अन्य दिशाएं ईशान की तुलना में नीची हो और अन्य दिशाओं की तुलना में ईशान कोण बहुत ऊंचा हो, तो वास्तुशास्त्र के अनुसार ये जो योग है, ये जो सारा वास्तु का डिफेक्ट है, वास्तु दोष है, ये अंत में ब्लड कैंसर यानी रक्त से संबंधित कैंसर की स्थिति को जन्म देता है। उसका ये बहुत महत्वपूर्ण एक कारण माना जाता है। वायव्य कोण, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, उत्तर यानी नॉर्थ का जो डायरेक्शन है, ईशान यानी नॉर्थ ईस्ट की जो दिशा है और उसके अलावा पूर्व दिशा ईस्ट डायरेक्शन, इन दिशाओं का ऊंचा होना और आग्नेय दक्षिण, आग्नेय यानी साउथ ईस्ट, दक्षिण यानी साउथ, नैऋत्य यानी साउथ वेस्ट और पश्चिम यानी वेस्ट, इन डायरेक्शंस में अंडरग्राउंड वाटर का सोर्स होना, भूमिगत पानी का स्रोत होना या इन डायरेक्शंस का नीचा होना, आप इसको जो है आग्नेय कोण से लेकर के पूरा साउथ वेस्ट तक जा सकते हैं। अगर ये डायरेक्शन नीचे होंगे, यहाँ पे अंडरग्राउंड वाटर का सोर्स होगा, तो ये ब्रेन कैंसर जैसी समस्या को जन्म दे सकते हैं। और अगर ये साउथ या वेस्ट का डायरेक्शन एक्सटेंडेड भी होगा, बढ़ा भी होगा, तो भी इस तरीके की समस्या को ये जन्म देते हैं। तो आपको अपने घर के वास्तु को एक बार देखना चाहिए और इस तरीके की समस्याओं का निवारण समय रहते कर लेना चाहिए। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि छोटे छोटे उपाय और टोटके, शास्त्रीय जानकारियाँ, ज्ञानवर्धक बातें जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होती हैं, ये निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।